गाइज अगर आप पॉलिटेक्निक प्रवेश परीक्षा में एक सरकारी कॉलेज पाना चाहते हैं, वो भी बेस्ट ब्रांच, यानी कि जो आपका पसंदीदा ब्रांच है उसमें आप चाहते हैं कि हमें एक बेस्ट कॉलेज में भी ब्रांच मिल पाए, तो हम लोग इसके लिए सबसे पहले जो लेटेस्ट सिलेबस है, जहां ज्यादातर क्वेश्चंस आपके एंट्रेंस एग्जाम में आएंगे, उसे समझते हैं। उससे पहले मैं बता दूं, एंट्रेंस एग्जाम का कोई भी फिक्स्ड सिलेबस नहीं होता है। ऑफिशियली आपको सिलेबस निर्धारित नहीं किया गया होगा, आप वेबसाइट के थ्रू इसे डाउनलोड नहीं कर पाएंगे। हाँ, हालांकि लगभग आपको नियर टू सिलेबस जहां से पूछे जाते हैं बहुत सारे बुक में, बहुत सारे टीचर्स के द्वारा, और उसी के अनुसार आपको सिलेबस पढ़ना होता है। जिसमें मैं बता दूं आपको पहले के अपेक्षा, यानी कि 2020, हालांकि ये सिलेबस 2010 के पहले से भी चलता आ रहा है और अभी भी चलता आ रहा है, लेकिन 20 के बाद सिलेबस चेंज हो चुका है। सिलेबस में बात करें कोरोना काल के बाद से, हालांकि बुक में अपडेट नहीं हो पाए होंगे, बट चैप्टर वाइज देखो आपके तीन क्वेश्चंस होंगे जो फिजिक्स पोर्शन से होंगे, है ना, तीनों सेक्शन से आपको फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथमेटिक्स, ये आपको पता है कि इन्हीं तीनों से क्वेश्चंस हमारे एग्जाम में आने हैं। क्लास टेंथ लेवल का आएगा। अब टेंथ लेवल का मतलब ये नहीं समझेंगे कि टेंथ की बुक से, टेंथ की बुक से पढ़ोगे तो तुम्हें आधे से ज्यादा चैप्टर कहोगे तो टेंथ में हमने पढ़ा ही नहीं। हाँ, तो आपको टेंथ के भरोसे नहीं रहना, टेंथ लेवल बोला जाता है, टेंथ का नहीं बोला जाता है, ठीक है। तो इसमें हम लोग जब पढ़ेंगे तो चैप्टर की अगर बात करें तो फिजिक्स के अप्रॉक्सली 24, केमिस्ट्री के 24 और मैथ के 44, ये चैप्टर हैं। टोटल हम लोग बात करें 4 4 4 है ना, 12 4 और 2 6 और 2 8 92, इतने चैप्टर आपको पढ़ने हैं। अब आपको कि कौन कौन सा मैथ में पढ़ना है तो क्या क्या पढ़ना है, फिजिक्स में पढ़ना है तो क्या क्या पढ़ना है, है ना। तो उसको समझने के लिए हमें डिटेल में जाना पड़ेगा और तीनों से क्वेश्चन आते हैं। अगर हम बात करें यूपी पॉलिटेक्निक की तो फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ का जो रेशियो रहेगा, फिजिक्स के 25 क्वेश्चन आएंगे आपके एग्जाम में, 24 चैप्टर 25 क्वेश्चन, यानी एक चैप्टर से लगभग एक एक क्वेश्चन। केमिस्ट्री के भी 25 क्वेश्चन आएंगे, 50 हो गया, और मैथ के टोटल 50 क्वेश्चन आएंगे, यानी कि लगभग कह लीजिए near to about one question per chapter. तो आपको अच्छा एक एक क्वेश्चन की वैल्यू अभी आपको नहीं पता चल रही होगी। एक क्वेश्चन का मतलब 5000 स्टूडेंट से लीड आगे आ जाना, कोई बच्चा एक सवाल ज्यादा कर लेता है ना तो उसका रैंक इतना अच्छा हो जाता है कि चार पांच हजार स्टूडेंट्स वो आगे आ जाता है। इसलिए एक एक क्वेश्चन की वैल्यू है। बिहार की बात करें, बिहार पॉलिटेक्निक की, तो बिहार पॉलिटेक्निक में क्या होता है, इसमें भी यही सिलेबस सेम रहता है, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ, बट यहाँ पे नंबर ऑफ क्वेश्चन चेंज हो जाता है। यहाँ पे ये 25 क्वेश्चन आ रहा था, यहाँ पे ये 30 क्वेश्चन आएगा, 30 क्वेश्चन आएगा और 30 क्वेश्चन आएगा, यानी कि टोटल हम लोग के पास बिहार पॉलिटेक्निक में 90 क्वेश्चंस आ रहे होते हैं, राइट। 90 क्वेश्चन और एक सवाल होता है पांच नंबर का, यानी कि 450 नंबर का हमारा पेपर आएगा। ऑब्जेक्टिव पेपर आता है, एक सवाल होंगे चार, उसके ऑप्शन होते हैं, एक ऑप्शन सही होता है। इसी तरह यूपी में 100 क्वेश्चन है और एक क्वेश्चन 4 नंबर का, यानी कि आपका पेपर 400 मार्क का होगा। यहाँ 450, यहाँ 400, सिलेबस वही है, सब कुछ यही है, 10 क्वेश्चन ऊपर नीचे बस है, समझ गए, राइट। अब चूंकि पासिंग मार्क की बात करें कि कितना असर लाने पे हम लोग पास हो जाते हैं, तो अब तक का जो रहा है कोटा ऑफ, अगर जो बच्चा 200 मार्क ला लेता है, मतलब कि अप्रोक्सली 50% से जिनका मार्क है टोटल अपने पेपर का, अगर आधा गलत कर दिए आधा भी सही किए हो तो भी तुम्हारा सरकारी कॉलेज भाई साहब मिल जाएगा बहुत अच्छे से, ठीक है। ये कॉन्सेप्ट समझ में आया। यूपी पॉलिटेक्निक में नेगेटिव मार्किंग है, एक सही करोगे तो 4 नंबर, एक गलत करोगे तो 1 नंबर काट लिया जाएगा, जबकि बिहार में ऐसा नहीं है, सही किए तो ठीक, नेगेटिव मार्किंग नहीं है, गलत भी हो जाएगा तो कोई नंबर नहीं कटेगा। अब ये जो चैप्टर बने हुए हैं 24, 24 और 44, इसको समझते हैं कि ये फिजिक्स में जो 24 पढ़ने हैं वो कौन कौन से टॉपिक पढ़ने हैं, चैप्टर कह लीजिए, टॉपिक कह लीजिए, बात देखिए, तो इसे डिटेल में समझेंगे, घबराने की जरूरत नहीं है। जब आप Raceva ACADEMY पे जुड़े हैं, पॉलिटेक्निक का नंबर 1 स्टडी चैनल, तो डिटेल आपको समझना होगा। हाँ भाई, तो देखो ये है फिजिक्स का syllabus, chapter 1 measurement, chapter 2 सदिश एवं अदिश, चैप्टर 3 मोशन, चैप्टर 4 आप स्क्रीनशॉट ले लो। मैं कहूंगा कि 1 से 8 चैप्टर तक है ना फिजिक्स, यहां से 1 से 7 चैप्टर तक का स्क्रीनशॉट ले लो, राइट। ये आपको टॉपिक कह लीजिए पढ़ना है। जैसे हमें गुरुत्वाकर्षण से क्वेश्चन आएगा, कार्य सामर्थ्य और ऊर्जा से आएगा, 7 तक हो गया। अब आप 8 से लेकर 13 तक है ना, सरल लोलक, द्रव स्थैतिकी, थर्मोमीटर है ना, विशिष्ट उष्मा, हीट ट्रांसफर, ये सब 13 चैप्टर तक हो गया। इसके अलावा आप है ना 14 से 20 चैप्टर का स्क्रीनशॉट ले लीजिए, जिसमें से ज्यादा मेन मेन कौन सा है मैं वो भी बता देता हूं। इलेक्ट्रिसिटी है ना, इलेक्ट्रिसिटी सबसे ज्यादा जरूरी है, ये हो गया। इलेक्ट्रिसिटी से बहुत क्वेश्चन पूछता है। और ये लास्ट यानी कि 24 चैप्टर यही हैं जहां से आपके एग्जाम में सवाल पूछेंगे। आई होप आपने स्क्रीनशॉट लेके नोट कर लेंगे और इनको जरूर पढ़ेंगे, है ना। अच्छा, अब आते हैं केमिस्ट्री में कि केमिस्ट्री में सर हमें क्या क्या पढ़ना है। तो स्टार्टिंग के 6 चैप्टर, द्रव्य, लॉ ऑफ केमिकल कंबाइंड है ना, एटॉमिक स्ट्रक्चर, रेडियो एक्टिविटी से सवाल एक पूछता है अर्धायु काल में, है ना, वैल्यू ऑफ केमिकल बॉन्डिंग, छह चैप्टर तक हो गया। अब आप सात से लेकर तेरह तक कर लीजिए। विलयन, gaseous law, acid base salt से सवाल हमेशा पूछता है, है ना, राइट। ये तेरह चैप्टर हो गए और ये चौदह से लेकर हम लोग उन्नीस तक देखते हैं। और इसमें भी जो है पीरियोडिक टेबल बहुत मेन है, धातु अधातु मेन है, और कुछ आपको कह लीजिए फार्मूले याद करने होंगे। फार्मूले में मतलब जैसे यूरिया का सूत्र क्या होता है, कास्टिक सोडा क्या होता है। आप कम से कम अगर आपके पास बुक होगा तो 50 उसके रासायनिक सूत्र याद कर लेंगे, आपका काम बहुत आसान हो जाएगा। एक आपसे पूछेगा ये 24 के 24 हैं, ठीक है, आप इसे समझ चुके होंगे। अब बारी आती है मैथ की। तो मैथ में देखो, हालांकि आपने ये सीरीज चीजें पढ़ चुके हैं। अब देखो क्लास टेंथ की बुक में ये वर्गमूल घनमूल नहीं मिलेगा, घातांक करणी नहीं मिलेगा, सरलीकरण नहीं मिलेगा, एलसीएम एचसीएफ नहीं मिलेगा, बट ये आपको पढ़ना है। पांच तक हो गया, छह तक। इसी तरह सबसे मेन ये है लीनियर एंड क्वाड्रेटिक इक्वेशन, दो से तीन सवाल हर बार आएगा, एक लॉग का आएगा, ठीक है। तो यहां तक देखो ये चैप्टर कट कर लो जो मैं बताने वाला हूं, स्क्रीनशॉट ले लो। तेरह और चौदह अब लगभग ना के बराबर आ रहा है। कराधान क्लास टेंथ के सिलेबस से पूरी तरह नामो निशान मिटा गया है, तो ये सिलेबस से अब सवाल नहीं पूछते हैं, जमा पूंजी वाला भी नहीं पूछता है, लेकिन आपके बुक में है तो आप थोड़ा बहुत अगर जानना चाहे तो जान ले, लेकिन इस पे बहुत ज्यादा समय नहीं देंगे। औसत से सवाल पूछेगा, मिश्रण से पूछेगा, वर्क एंड टाइम बहुत पॉपुलर क्वेश्चन है, है ना। और इससे भी कम पूछता है जन्म मरण वाला, पहले पूछता था अब कम पूछता है। हालांकि स्क्रीनशॉट ले लीजिए 21 चैप्टर तक। हाँ, समुच्चय से एक सवाल पूछता है। देखो त्रिभुज बहुत इंपॉर्टेंट है और त्रिभुज के ये तीनों चैप्टर है ना, समरूप त्रिभुज 22, 23, 24 चैप्टर इंपॉर्टेंट। मैं अभी बता दे रहा हूं मैथ में कौन कौन सा ज्यादा इंपॉर्टेंट है। पहले एक बार स्क्रीनशॉट 27 तक ले लिए, अब 28 से लेकर 33 तक स्क्रीनशॉट लीजिए, ठीक है। अब 34 से लेकर ये 40 तक, है ना भाई। तो आप कहोगे ठीक है सर इतना ठीक है। अब चूंकि मैं आपको कहा था कि 44 चैप्टर लगभग पढ़ना है, तो वो 44 चैप्टर क्या है, पॉलिटेक्निक प्रवेश परीक्षा क्या पूरी तैयारी कर सकते हैं हमारे यहाँ से, इसके लिए आपको हो जाएगा काम। समझिए, इसको ऊपर करते हैं, दो तीन चैप्टर नोट कर लो जो कि आपको स्पेशली आजकल में पढ़ लेना है, अगर नहीं पढ़े तो प्रायिकता पढ़ लेंगे, आयु वाले सवाल पढ़ लेंगे, ये पूछता है, है ना, एज बेस्ड क्वेश्चन आता है, पिता पुत्र की आयु, है ना, आयु वाले सवाल जो कि सिलेबस में नहीं पूछेगा। समांतर श्रेणी का सवाल पूछेगा, हाँ भाई समांतर श्रेणी का सवाल पूछेगा। और आपसे आव्यूह भी पूछ रहा है आजकल, है ना, आव्यूह से भी सवाल पूछ रहे हैं। इंटर का नहीं पूछेगा, अगर आपकी किस्मत खराब रहेगी तो हल्का फुल्का इंटर में एकाक सवाल पूछ सकता है, वो भी आव्यूह लेवल से पूछेगा। अवकलन समाकलन नहीं पूछता है, ठीक है, तो उसके लिए तो ये 44 चैप्टर मैथ के हो गए। अब बारी सर इसको पढ़ेंगे कैसे, ये बहुत ही छोटे छोटे चैप्टर हैं, चाहे आप प्रायिकता बात करें चाहे आयु वाले सवाल, एक दिन में आप एक चैप्टर पढ़ सकते हो। पॉलिटेक्निक की पूरी तैयारी की बात करें, जो स्टूडेंट सीरियस है वो 30 दिन उसके लिए इनफ है, बहुत आराम से पढ़ सकता है। हालांकि जितना प्रैक्टिस करेंगे वो आपके लिए बेहतर है, लेकिन सिलेबस कवर करने के लिए 30 दिन बहुत है। आप देखो पढ़ो और घर से ही पढ़ सकते हो। पॉलिटेक्निक प्रवेश परीक्षा, हाँ भाई पॉलिटेक्निक, ये पीडीएफ आपको मैं दे दूंगा, बताऊंगा कैसे मिलेगा। पॉलिटेक्निक प्रवेश परीक्षा जो आप देने जाओगे इन्हीं चैप्टरों से पूछेगा कि पूरी तैयारी आप कर भी सकते हो। अगर आप पढ़ना चाहते हो तो देखो मैं बता दूं, आप हमारे यहाँ से बेहतरीन तरीके से मात्र घर बैठे, है ना, मोबाइल ऐप डाउनलोड करके अपनी क्लासेस को ऑन कर सकते हो। इसके लिए आपको हमारा mobile app RACEVA RacevaAcademy का डाउनलोड करना होगा और वहीं से आप अपनी क्लासेस को ऑन कर सकते हैं। बहुत इजी है। ऐप का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, नहीं तो डायरेक्ट प्ले स्टोर से जहां से व्हाट्सएप डाउनलोड करते हैं वहां से कर लेंगे। दूसरी बड़ी बात है कि आपको कभी-कभी ऐप से नहीं ज्वाइन हो पाते तो उस कंडीशन में आपके लिए हेल्पलाइन नंबर है, तभी हमें कॉल करेंगे, ज्यादा कॉल नहीं करेंगे क्योंकि इस समय बहुत बच्चों का कॉल आ रहा है जिसकी वजह से सभी कॉल रिसीव कर पाना मुश्किल हो रहा है। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप ऐप से ही अपने क्लासेस को ऑन करेंगे, जरूरी ज्यादा होगा तभी कॉल व्हाट्सएप करके अपने क्लासेस ऑन करवा सकते हो। फीस मिनिमम है एकदम, तीनों सब्जेक्ट आपको पढ़ाया जा रहा है, इसमें 1000 प्लस वीडियोस, 500 प्लस पीडीएफ, 50 प्लस टेस्ट, ये सब कुछ आपको मिलेगा। और इसके साथ ही model paper, crash courses, Sunday test, private live classes, previous year paper, है ना, सब कुछ है। तो उम्मीद है कि आपकी तैयारी अब और ज्यादा बेहतर हो पाएगी क्योंकि RACEVA ACADEMY अब आपकी तैयारी के साथ जुड़ चुका है। यूट्यूब पे आप इस वीडियो को लाइक करने के साथ ही साथ सब्सक्राइब भी कर लेंगे।
कमेंट्स करके जरूर बताएंगे कि आपका ड्रीम क्या है टॉप टेन कॉलेजेस में या टॉप फाइव कॉलेज में, क्योंकि अगर आपका टारगेट फिक्स नहीं है तो थोड़ा बहुत रिस्क है। पॉलिटेक्निक में बेस्ट कॉलेज कौन सा है, कट ऑफ क्या जाता है, वो सारे टॉपिक आप सर्च करके यूट्यूब पे लग, लिख लेंगे कि polytechnic previous year paper by RacevaAcademy। जो भी टॉपिक आपको और चाहिए वो यूट्यूब पे सर्च करके बाय RACEVA ACADEMY लगा देंगे। Math important chapter by RacevaAcademy for polytechnic लगा के सर्च कर लेंगे, आपको वो भी मिल जाएगा। उम्मीद है इस वीडियो से आपको एक बार फिर से आइडिया मिल गया होगा। और ये सारी तैयारी हम करवा रहे हैं नए बैचेस से। अगर आप जुड़ना चाहते हैं तो ऐप को डाउनलोड कीजिए या हमें कॉल कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी को ऑल द वेरी बेस्ट है।